तो Global Development Delay अगर है तो बच्चे में क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए? तो सबसे पहले तो ये समझ लें कि Global Development Delay अगर है और किसी कारण से है, किसी कॉज से है, जैसे थायराइड की वजह से, तो उसमें थायराइड का दवाई देने से बच्चे में Global Development Delay पूरा ठीक नहीं हो सकता, बट बेहतर हो जाता है। और बहुत सारे और भी कॉजेज़ हैं जिसमें अगर कोई कमी है बच्चे में, कोई आयरन की कमी है या बच्चा सही से खाना नहीं खा रहा और ग्लोबल डिले, या बच्चे को कोई और समस्या रही जिसकी वजह से बच्चे का डेवलपमेंट पीछे हो गया, तो ये सारी चीज़ों में जो हम कर सकते हैं समझ के वो करते हैं। बट Global Development Delay का कोई भी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है अनलेस ये पता चले कि उसका कॉज क्या है। और ज़्यादातर कॉज अगर जेनेटिक है तो अगर हम उसको पता कर लेते हैं तो ट्रीटमेंट भले ही ना हो, बट ये पता चलता है कि बाद में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो क्या Global Development Delay सिर्फ एक बैड न्यूज़ है? ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। प्रॉब्लम क्या है कि क्योंकि हर ब्रेन का हर एरिया पीछे है और इससे स्कूल में बहुत इम्पैक्ट आने वाला है, बच्चा जो है वो स्कूल में पीछे रहने वाला है। इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि बच्चे जैसे मान लीजिए बहुत समय में एक सेंटर में जा रहे हैं जहाँ सिर्फ फिजियोथेरेपी हो रही है, या जहाँ सिर्फ ऑक्यूपेशनल थेरेपी हो रही है, या जहाँ सिर्फ स्पीच थेरेपी हो रही है, तो बच्चे इस इस कंडीशन में उनको ऐसी जगह जाना है जहाँ पे ये सारी की सारी चीज़ें हर एरिया में हो रही हों, ताकि बच्चे का स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बन जाए। और अगर एक छोटा ग्रुप या छोटी नर्सरी या छोटा स्कूल बच्चे को मिले तो शुरू से ही जैसे ही उसकी एज तीन साढ़े तीन चार साल हो देनी चाहिए <clears throat> ताकि बच्चे को सही एनवायरनमेंट मिले सीखने का। बहुत बड़े ग्रुप और बहुत बड़े स्कूल में बच्चे को ना डालें। जहाँ भी आप बच्चे का थेरेपी या ट्रीटमेंट करा रहे हैं, आपको यह देखना है कि उसमें अच्छी फिजियोथेरेपी, उसमें अच्छी ऑक्यूपेशनल थेरेपी, उसमें अच्छी स्पीच एंड लैंग्वेज थेरेपी, अच्छा साइकोलॉजिकल सपोर्ट, अच्छी एजुकेशनल सपोर्ट, ये सारी चीज़ें हैं कि नहीं, क्योंकि सही स्टिमुलेशन, सही इंटरवेंशन से बच्चा स्किल्स गेन करेगा। <clears throat> और हमारा Global Development Delay में पर्पस ये है कि बच्चे का कॉन्फिडेंस बना रहे, बच्चे अपने सारे काम इंडिपेंडेंट कर पाएँ और जब वो बड़े हों तो वो आपके ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहें। तो ये तीनों गोल्स को फॉलो करते हुए ही हमने जीनियस लेन में एक प्रोग्राम बनाया है जिसमें हम बच्चों को इंडिपेंडेंट लिविंग स्किल्स, बच्चों को कॉन्फिडेंस के लिए बिहेवियर इंटरवेंशन और बच्चों की एबिलिटी को बढ़ाने के लिए एबिलिटी के ब्रेक डाउन करके उसके इंटरवेंशंस करते हैं। साथ ही साथ अगर बच्चे में कोई मेडिकल प्रॉब्लम है जिसमें दवाई की ज़रूरत है तो वो भी बच्चे को प्रोवाइडेड की जाती है और क्लोजली मॉनिटर किया जाता है कि बच्चे को किसी दवाई का साइड इफ़ेक्ट या ओवरडोज ना हो। जनरली Global Development Delay में सीजर्स सब समय नहीं होते हैं, बट अगर बच्चे में सीजर्स भी आ रहे हैं Global Development Delay के साथ तो हो सकता है कि वो किसी जेनेटिक प्रॉब्लम की वजह से हो जिसकी वजह से सीजर भी हो और Global Development Delay भी हो। खैर जो भी कॉज होता है उसका ट्रीटमेंट करना है। ओवरऑल हमें ये समझना है कि हमारा पर्पस ये है कि बच्चे को इस समय जो ज़रूरत है वो भी दें, कॉज को समझ के ये भी समझें कि बच्चा कितना ठीक हो सकता है और ऐसा एनवायरनमेंट दें कि बच्चा बाद में डिसेबल्ड ना हो और बच्चे को एक ऐसा एनवायरनमेंट मिले कि वो कॉन्फिडेंस से अपनी लाइफ बाद में जी सके।
सो अभी हम देख रहे हैं कि हम Global Development Delay में क्या करते हैं। तो जब बच्चा हमारे पास आता है तो उसकी असेसमेंट होती है, तो ये उसकी असेसमेंट की रिपोर्ट है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि बच्चे की अलग-अलग एरियाज़ की स्कोरिंग हुई है और यहाँ पे दिखा रहा है कि कहीं पे 40 लिखा है, कहीं पे 48 लिखा है, कहीं पे 44 लिखा है। तो ये एक ऐसा बच्चा है जो हमारे पास पिछले डेढ़ से दो साल से इसका ट्रीटमेंट जो है वो चल रहा है और इसमें दिखा रहा है कि बच्चा ऑलमोस्ट हर एरिया में थोड़ा-थोड़ा पीछे है। तो जो रेड दिखा रहा है वो थोड़ा-थोड़ा पीछे है और बच्चे ने जब शुरुआत की थी तो बच्चा काफ़ी पीछे था, मगर इंटरवेंशन के साथ-साथ हमने उसको Global Developmental Delay में डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में उसको बेटर किया। जैसे स्पीकिंग उसकी 52 मंथ्स की है और अपना जो इमेजिनेशन है वो 48 मंथ्स का है। तो ऐसे में क्या है कि बच्चे का स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बन गया है। उसके बावजूद यहाँ पे दिखा रहा है कि बच्चे में ये जो एलआरबी है, जो कॉन्फिडेंस का चेकिंग होता है, तो कॉन्फिडेंस की कमी दिखा रहा है। यहाँ पे दिखा रहा है कि बच्चे का जो कॉन्फिडेंस का जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम है। और साथ में ये भी दिखा रहा है कि बच्चा अपनी लेवल के हिसाब से रीड कर पा रहा है, बट थोड़ा सा राइटिंग और थोड़ा सा मैथ्स में बच्चा जो है वो पीछे है।
और उसकी जो प्रोसेसिंग है उसमें वो काफ़ी पीछे है। तो Global Developmental Delay में हमेशा बच्चा जो है वो प्रोसेसिंग में पीछे रहता है। तो एक बार हमें अगर ये मिल जाता है कि बच्चा किस एरिया में पीछे है, किस एरिया में आगे है, तो हम उसको उस उस एरिया में हेल्प कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए बच्चे की एज जैसे यहाँ पे दिखा रहा है कि 72 मंथ्स है, जैसे छः साल है, और बच्चे का कोई एरिया मान लीजिए दो साल का है, तो हमें उसकी जो हेल्प करनी है वो दो साल के लिए ही करनी है, क्योंकि उससे बड़े वाले की हेल्प करेंगे तो बच्चा उसको कर नहीं पाएगा और कॉन्फिडेंस उसका और कम हो जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम जब भी कुछ कराएँ तो उसे कॉन्फिडेंस को लेते हुए जो उसके एरिया, स्किल के एरियाज़ हैं उस पर काम करें। तो आप देख रहे हैं कि बेस्ड ऑन असेसमेंट प्रोग्राम में आ जाता है कि बच्चे को किस किस एरियाज़ में काम करना चाहिए और पेरेंट्स को एक प्रोग्राम मिल जाता है। अब हम देखेंगे कि आफ्टर सिक्स मंथ्स इस बच्चे की क्या रिपोर्ट रही। अब ये इसी बच्चे की असेसमेंट है जो हम देख रहे हैं। तो हमने देखा कि हाँ, इसके काफ़ी सारे एरियाज़ में अब सारी चीज़ें ग्रीन हो चुकी हैं। स्पीच में फिर भी थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट की कमी रह गई है, मगर बच्चे का जो कॉन्फिडेंस लो हो रहा था आइडेंटिफिकेशन के बाद जब हमने काम किया तो वो राइट नीचे आ गया और उसकी वजह से बच्चे का बिहेवियर डेफिनेटली इम्प्रूव हुआ है। और साथ में हम ये भी देख रहे हैं कि बच्चे की जो और एरियाज़ हैं वो भी इम्प्रूवमेंट में है। प्रोसेसिंग अभी भी स्लो है, तो इसका मतलब यह है कि बच्चा जो है वो काम कर पा रहा है, बट और बच्चों की तुलना में थोड़ा समय उसको ज़्यादा लग रहा है, और जो पढ़ाई और मैथ्स उसमें भी ऊपर नीचे होता रहता है, मतलब उसको हेल्प जो है वो ज़्यादा लग रही है। तो क्या है कि जब हम बच्चे को Global Development Delay में हेल्प करते हैं तो इम्प्रूवमेंट होती है, मगर उसमें समय ज़्यादा लगता है, और इम्प्रूवमेंट के बावजूद बच्चे वही काम थोड़ा और बच्चों की तुलना में धीरे करेंगे, उनके साथ पेशेंस रखना पड़ेगा, नहीं तो उनका कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा। बट श्योरली बच्चों में इम्प्रूवमेंट लाई जा सकती है, जो हम लोग प्रोग्राम में करते हैं। बच्चों में इस असेसमेंट को हम आई बैक कहते हैं। आई बैक का मतलब है कि बच्चों में जो इंटरवेंशन चल रही है, आई फॉर इंटरवेंशन, वो बच्चों के असेसमेंट पे बेस्ड है, और हर बार जब असेसमेंट हो तो नए इंटरवेंशन उसमें से बाहर आएँ, और हर बच्चे को ऐसा नहीं हो कि सेम ही चीज़ कराई जा रही है और लंबे समय तक क्या इम्प्रूवमेंट है क्या नहीं है वो मेजर नहीं किया जा रहा है, और एक लॉन्ग टर्म विजन नहीं है, एक लॉन्ग लॉन्ग टर्म टारगेट नहीं है कि कहाँ तक पहुँचाना है। तो आई बैक के थ्रू हम आपको एक साइंटिफिक प्रोग्राम डिलीवर करते हैं जिसमें छोटे-छोटे टारगेट्स बने हुए हैं जो बच्चा अचीव करता है over the period of time, और उसका गोल यही रहता है कि जितना जल्दी बच्चा वो टारगेट्स अचीव कर ले ताकि बाद में उसमें प्रॉब्लम नहीं हो, और वो चीज़ मेजर्ड भी है और साइंटिफिक भी है। Thank you.